देवी महाकाली, देवी महाकाली, महाशक्ति, देवी महाशक्ति, शांत हो जाइए, शांत हो जाइए। मैं आपसे निवेदन करता हूं।
अब माता महाकाली को रोकने का कोई उपाय नहीं, क्योंकि महाशिव सगुण से निर्गुण हो चुके हैं।
इस प्रकार संसार से शिव तत्व का लुप्त होना सृष्टि के संतुलन पर संकट के घोर बादल का छाना है। माता, मैं ये अनर्थ कदापि नहीं होने दूंगा। प्रभु महाशिव को निर्गुण निराकार होने से मैं रोकूंगा। मुझे अनुमति दीजिए।
उत्तम, अति उत्तम।
महाशिव नहीं तो पराशक्ति भी पूर्ण नहीं।
अर्धनारीश्वर जो हैं ये, एक नहीं तो दूसरा भी नहीं, दोनों नहीं तो ये सृष्टि भी नहीं। भंडासुर, अब तुम्हारी ये विजय तो निश्चित है। अब तुम्हें त्रिदेव बनने से कोई नहीं रोक सकता। तुम्हें त्रिदेव बनने से कोई नहीं रोक सकता। तुम्हें त्रिदेव बनने से कोई नहीं रोक सकता।
प्रभु तो पूर्ण रूप से विलुप्त होने ही वाले हैं। प्रभु, हम पर कृपा कीजिए, लौट आइए, क्योंकि यदि आप लुप्त हो गए तो संसार अधूरा ही नहीं रहेगा, अपितु लुप्त हो जाएगा। मैं प्रण करता हूँ प्रभु महाशिव, जब तक आप अपने साकार रूप में नहीं लौटते तब तक मैं वो दिव्य नृत्य कर आपकी प्रार्थना करूंगा जो आपको भी प्रिय है।
जटाटवीगलज्ज्वलप्रवाहपावितस्थले कलेवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिका। डमड्डमड्डमड्डमन्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु न शिव शिवम्। ॐ नमः शिवाय, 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 ॐ नमः शिवाय।
जटाटवीगलज्ज्वलप्रवाहपावितस्थले गले बलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिका डमड्डमड्डमड्डमन्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु न शिव शिवम्।
प्रभु पूर्ण रूप से अदृश्य हो गए।
ॐ नमः शिवाय।
जब तक आपके साकार रूप के दर्शन नहीं हो जाते, मेरे नृत्य का आकार बढ़ता ही जाएगा।
ॐ नमः शिवाय।
माँ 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 माँ।
किसके शब्द हैं ये? किसकी पुकार है ये?
मैं कहाँ हूँ? कौन है मेरा आधार? कौन है मेरा आधार? कौन है मेरा आधार? आप कौन है? मैं कौन हूँ? मुझे बताइए ना, आप कौन है?
मैं ब्रह्मदेव हूँ।
आप ब्रह्मदेव हैं? तो ब्रह्मदेव, मुझे बताइए ना मैं कौन हूँ? मेरा कोई नाम ही नहीं है, मेरा कोई परिचय भी नहीं। कौन है मेरी माता?
किसके शब्द हैं ये? किस बालक के रुदन का स्वर है ये? कहाँ है ये बालक? और इतने दुखी स्वर में माँ को क्यों पुकार रहा है ये?
मुझे बताइए ना, मैं कौन हूँ? मेरा नाम क्या है?
रुद्र।
रुद्र, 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 रुद्र,
अर्थात शिव।
रुद्र।
प्रभु महाशिव अपने इस रूप में लौट आए।
रुद्र,
आपका रुदन सुन मेरी जिह्वा पर आपके लिए यही नाम आया है प्रभु बाल शिव। आपका नाम रुद्र ही है। शिव लीला अपरंपार है।
आपकी अनंत लीला में इस लीला का कारण समझने में मैं भी असमर्थ हूं प्रभु।
रू का अर्थ है चिंता और द्र का अर्थ है दूर करना। रुद्र अर्थात चिंता को दूर करने वाले। एक ओर इनका करुणामयी रूप पालनहार का प्रतीक है, वहीं दूसरी ओर इनका उग्र रूप संहारक का। प्रभु रुद्र तो समस्त सृष्टि के ऊर्जा के स्रोत हैं, इसलिए इनका अस्तित्व सर्वोपरि है। परमात्मा है ये।
वो रुदन कर रहा है, अर्थात वो किसी संकट में है।
सफल होगी मेरी योजना, सत्य होगी मेरी कल्पना, पृथ्वी का सर्वनाश होगा।
भद्रकाली कष्ट निवारिणी, जय महाकाली माँ,
मैं कौन हूँ?
जय महाकाली
रुद्र, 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 रुद्र।
माँ। ओम नमो महाकाली।
प्रभु शिव के रुद्र रूप के कारण ही धरती देवी काली के क्रोध से बच गई।
तुम जैसी भी लीला कर लो, मेरी इच्छा को पूर्ण होने से कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं। अब हुआ विस्फोट। नहीं, मैं पराजित नहीं हो सकता।
प्रभु बाल शिव ने देवी काली का रोष शांत कर वो संभव किया जो किसी के लिए भी संभव नहीं था। बालक की पुकार सुनकर सब कुछ भूल वो दौड़ी चली आई। ऐसा एक माँ ही कर सकती है।
मेरी रश्मि, मेरी पुत्री रश्मि प्रभा, एक बार फिर मैं तुम्हें अपने हाथों में उठाकर अपनी गोद में उठाना चाहता हूं। ये रक्त, मेरी पुत्री का रक्त मेरे हाथों में। शुंभ निशुंभ, भंडासुर, क्या हो गया है तुम्हें? जो जीवित है उनको छोड़कर जो मृत हो गए हैं उनका स्मरण कर रहे हो। मूर्ख हो तुम।
इस अवसर का लाभ उठाओ भंडासुर।
सब डूबे हैं अपनी भावनाओं के सागर में, तो अब मैं भर लाऊंगा अपनी विजय का गागर। अब युद्ध में अपनी विजय के लिए इतनी दुष्टता तो चलती है।
अब शुंभ इन्हें पीछे से स्तंभित करेगा, तब निशुंभ करेगा इनका नाश। तब देखता हूं स्वयं को पराशक्ति पुकारने वाली ये नारी कैसे अपनी रक्षा करती है।
प्रभु शिव के निराकार होने के बाद भी बाल स्वरूप में अवतरित होकर देवी काली के रुद्र रूप को ममतामयी रूप में परिवर्तित कर दिया है।
ये तुम्हारे कारण ही संभव हो पाया है पुत्र गणेश।
प्रभु के इन मनोहर सौम्य रूप को किस नाम से जाना जाएगा?
बटुक भैरव, बटुक भैरव, बटुक भैरव, बटुक भैरव, बटुक भैरव, बटुक भैरव, बटुक भैरव।
या देवी सर्वभूतेषु चेतनत्यभिधीयते नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
हाँ, प्रभु महाशिव के इन रूप को बटुक भैरव के नाम से जाना जाएगा। बटुक यानी ब्रह्मचारी और भैरव वो जो सभी के भय दूर करे। इन्होंने देवी काली के क्रोध को शांत कर सभी का भय भी हर लिया है। वो बटुक भैरव जिनका कार्य ही होगा संसार के कोने कोने में भटकना, किंतु वो अपने भक्तों को कभी कुमार्ग पर भटकने नहीं देंगे। काशी में इनका प्रिय स्थान होगा जहां ये अपने मुख्य मंदिर में अपने भटके हुए भक्तों को उचित दिशा का ज्ञान देंगे। इनकी ही उपासना से तंत्र मंत्र की सिद्धियां भी प्राप्त होंगी।
वन्दे वातं स्फटिकसदृशं कुन्ततोतासि वक्त्रम्। दिव्यकल्पैर्नव मणिमयः किङ्किणीनुपुराणचैः। दीप्ताकारं विशदवन्दनं सुप्रसन्नं त्रिनेत्रम्। हस्ताब्जाभ्यां बटुकमनीषं शूतदण्डो दधानम्।
शुंभ निशुंभ मेरे सबसे बड़े अस्त्र।
प्रस्तुत हो जाओ अपने अगले आक्रमण के लिए।
हमें क्षमा कीजिए प्रभु बटुक भैरव।
प्रभु आपके निराकार रूप लेने से पहले आपको स्तंभन से बाहर नहीं ला सके।
किंतु अब परिणाम जो भी हो, आप अपने शिव तत्व को पृथ्वी पर लौटाकर अपने महाशिव रूप में दर्शन देने की कृपा कीजिए, क्योंकि आपके बिना सृष्टि अधूरी है प्रभु, मैं अधूरी हूँ।
महाशिव यदि साकार होंगे तो मेरा स्वप्न भी आकार लेगा, क्योंकि महाशिव तो मेरे साथ रहने के लिए वचनबद्ध हैं। तुम्हारी प्रार्थना का फल तो मुझे ही प्राप्त होगा देवी।
प्रभु, शिव तत्व के प्रत्यक्ष रूप में दर्शन देने की कृपा कीजिए, अन्यथा मैं और सृष्टि दोनों ही अपूर्ण रह जाएंगे।
प्रभु आएंगे तो मेरी अपूर्ण इच्छा को ही पूर्ण करेंगे।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धना मृत्योर्मुक्षीयमामृता। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्युर्मुक्षीयमामृतात्।
प्रणाम प्रभु।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्युर्मुक्षीयमामृतात्।
जब आप प्रकट हो ही गए हैं प्रभु, तो मेरे पक्ष में आ जाइए और आदेश दीजिए इन देवियों को कि वो अपने अस्त्र त्याग कर पराजय स्वीकार कर लें।
ना आपको शस्त्र गिराने की, ना पराजय स्वीकार करने की कोई आवश्यकता है, क्योंकि पाप के सागर में डूबे भंडासुर को मेरा साथ कभी प्राप्त नहीं हो सकता। साथ कभी प्राप्त नहीं हो सकता। ना आपको शस्त्र गिराने की, ना पराजय स्वीकार करने की कोई आवश्यकता है, क्योंकि पाप के सागर में डूबे भंडासुर को मेरा साथ कभी प्राप्त नहीं हो सकता। पाप की पराकाष्ठा को पार कर अपने सभी पुण्य खो दिए। अब वो आशीर्वाद या सुरक्षा के नहीं, मात्र मृत्यु के महादंड के योग्य है। और जब आप स्वयं युद्ध भूमि में हैं तो उसके नाश में कोई संदेह नहीं।
आप मेरे साथ ये अन्याय नहीं कर सकते, मुझे अपने साथ से वंचित नहीं रख सकते। आपको मेरे निकट आना ही होगा प्रभु।
अब कौन रोकेगा हमें?
कोई नहीं, क्योंकि इसका हम अवसर ही नहीं देंगे इन्हें।
पापी उचित और अनुचित के बीच भेद करने की शक्ति खो देते हैं। उनको सब चलता, वो यही सोचते हैं। तो ऐसे में सतर्क रहना ही उचित है, क्योंकि छल के बल से विजय प्राप्त करने का स्वप्न उनकी भूल। पापी कितना भी प्रयास क्यों न कर ले, अंत में उन्हें पराजय ही प्राप्त होती है।
इस बार हमारी पराजय नहीं, जय जय होगी हमारी।
शुंभ निशुंभ के छल को भी विफल कर दिया इस नारी ने।
नारी, इस बार सर्वनाशी होगा मेरा प्रहार।
मेरे सभी अस्त्र शस्त्र नष्ट कर रही है ये, कहीं मेरा पुनः वध तो नहीं कर देगी?
भ्राता शुंभ, भ्राता शुंभ, भ्राता निशुंभ,
नहीं, ये क्या हो रहा है? शुंभ का भी अंत हो गया।
तुम्हें स्तंभित कर वही परिणाम करूंगा जो तूने भ्राता निशुंभ का किया है।
मेरी मायावी शक्ति मुझसे सोकर अपने भीतर समाहित कर रही है।
ये कैसे संभव है? ये देवी शुंभ के स्तंभन शक्ति को कैसे सोख सकती है?
इतने अचंभित मत हो शुंभ, महामाया को ही माया से बांधना चाहते हो और कितनी भूल करोगे तुम। देवी महामाया और कोई नहीं, मेरी ही निद्रा से उत्पन्न मेरा ही एक स्वरूप है और यही सभी माया की स्रोत और नियंत्रक है।
महामाया या महाशक्ति, तुम कोई भी रूप ले लो, परंतु मेरा अंत संभव नहीं।
वो भी तुम्हारे जैसी तुच्छ नारी के हाथों।
कुछ नहीं होगा मुझे, कुछ नहीं। कितना भी प्रयास कर लो, मुझे आहत नहीं कर सकती तुम।
पूर्व में इसके अंत का क्या उपाय था? हाँ माता, शुंभ को ये वरदान प्राप्त है कि उसके भीतर की नारी शक्ति ही उसका अंत कर सकती है।
सर्वांगी सुंदर
ganeshji, बार बार मेरे विघ्नहर्ता क्यों बनते हैं ये? अब अपनी रक्षा कैसे करूं?
यदि यही इसके अंत का उपाय है तो फिर यही होगा।
नारी को अबला समझने वाले इस दुष्ट का अंत माता की शक्ति से नहीं, वरन नारी शक्ति से ही होगा। समस्त देवताओं से मेरा निवेदन है कि अपने भीतर की स्त्री शक्ति को मुझ में समाहित कर दे, जिससे कि इस दुष्ट असुर का मैं संहार कर सकूं।
मेरी नारी शक्ति भी मुझे छोड़कर देवी में समाहित हो रही है।
मेरे दो और योद्धाओं का अंत कर दिया इस नारी ने। पितृ पर्वत भी क्षतिग्रस्त हो गया।
माता विंध्यवासिनी की जय, श्री माता ललिता की जय, शुंभ निशुंभ मर्दिनी की जय।
स्वाहा स्वधा नमोस्तुते।
पुत्र गणेश,
प्रणाम माता।
कल्याण हो पुत्र।
माता, आज इस युद्ध भूमि में संसार को आपके वीरतामयी श्रृंगार रूप के दर्शन का सौभाग्य भी प्राप्त हुआ। हाँ माता, वीरांगनाओं के पराक्रम में भी उनके सौंदर्य का समावेश होता है। जैसे आपके चरणों पर महिषासुर का रक्त आलता के समान था। चंडमुंड के वध के समय आपके मुख की मुस्कुराहट मोगरे के पुष्पों के समान सुंदरता बिखेर रही थी। रक्त बीज का अंत करने जब आप युद्ध भूमि में उतरी तो वहां रक्त भरी धूम्र का उड़ना आपकी साड़ी के लाल आंचल के लहराने के समान था और रक्त बीज का रक्त आपके होठों की शोभा बढ़ा रहा था। निशुंभ के वध के समय आपकी परछाई जैसे आपके सुंदर केशों की छाया थी और शुंभ का अंत करने पर आपके कंठ पर उभरे श्वेत के कण श्वेत मोतियों के आभूषण के समान थे। इसलिए माता, आपका वीरतामयी श्रृंगार तो अद्भुत था।
गणेश, तुम सच में बुद्धि और युक्ति के देवता हो। तुम बुद्धि और युक्ति के बल पर सदा मेरी सहायता के लिए तत्पर रहे। तुमने उचित समय पर देवी कवच का प्रयोग किया और देवियों की सुरक्षा सुनिश्चित की। और जिसकी बुद्धि इतनी प्रखर, वही अपनी सूक्ष्म दृष्टि से मेरे रूप का इतना सुंदर वर्णन कर सकता है। मैं तुम्हें आशीष देती हूँ पुत्र, कि जो भी संकट काल में विघ्नहर्ता गणेश का नाम लेकर मेरा देवी कवच पाठ सत्व निष्ठा और श्रद्धा से पढ़ेगा, कोई भी संकट उसका स्पर्श भी नहीं कर सकेगा। कोई भी संकट उसका स्पर्श भी नहीं कर सकेगा।
मेरी विजय का अभियान चलता रहेगा, ये युद्ध अभी नहीं रुकेगा।
पुत्र गणेश, क्या हुआ? मुझे बताओ, क्या है तुम्हारी चिंता का कारण?
इन सभी असुरों से मैं परिचित था, इसीलिए मैं इन्हें पहचान कर इनके अंत का सुझाव दे सका। किंतु यदि भंडासुर ने किसी ऐसे असुर को भेजा जिसे मैं भी ना पहचान सकूं, फिर उसका क्या परिणाम होगा?
पुत्र, जिसके पास बुद्धि का बल हो उसके लिए कैसी कठिनाई। इसीलिए अब भंडासुर जो भी करेगा उसकी चिंता तुम त्याग दो।
जिन्हें कुछ करना होता है वो विचार नहीं करते। भंडासुर को जो करना था वो कर चुका। तुमने मेरा कुछ नहीं छीना, क्योंकि जो मैं तुम्हारा छीनूंगा देवी तुम उसकी कल्पना भी नहीं कर सकती। और मेरा एक प्रहार तुम्हारे सहस्त्र प्रहारों पर भारी पड़ेगा।
सत्य से परिचित होना सभी का जन्मसिद्ध अधिकार है ganeshji, तो फिर भंडासुर इससे क्यों वंचित रहे? आज माता के महिमा गान से उसे भी ज्ञात हो जाने दीजिए कि चाहे वो कुछ भी कर ले, हमें कोई चिंता नहीं।
चिंता की चिता तो जल कर ही रहेगी, क्योंकि मैंने जो किया है वो अद्भुत अंधकारी ही नहीं, कल्पना से भी परे है।
माता, जिस ज्ञान के प्रकाश से आप भंडासुर के भीतर छिपे अंधकार को मिटाकर सर्वत्र प्रकाश की ऊर्जा का संचार करने जा रही हैं, उसके लिए हम क्या, समस्त संसार आपकी महिमा का गान करना चाहता है। क्षिति जल पावक गगन समीरा, नमन को पंच तत्व भी है अधीरा।
हाँ, ये वही पदचिन्ह है जो श्री माता ललिता ने अपने काली अवतार में अंकित किए थे।
पंचभूत तत्वों ने आपके लिए जिस सिंहासन को आकार दिया है, उसकी शोभा बढ़ाकर आप धर्म के साम्राज्य का आरंभ करेंगी। माता राजराजेश्वरी, इस अद्भुत दिव्य सिंहासन पर विराजमान हो जाइए और हमें आपकी वंदना करने की अनुमति दीजिए।
नमस्तस्यै नमो नमः।
जब मेरे जन्म का आधार ही भस्म है, तो क्यों ना मेरे होने वाले साम्राज्य का सिंहासन भी भस्म का हो। किंतु उसके लिए तो इस संसार को ही भस्म होना पड़ेगा। क्यों गणेश जी, इतना तो चलता है ना?
या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै नमो नमः।
यहाँ जो कुछ भी है सबको अग्नि में भस्म कर दूंगा मैं।
सूर्यास्त से पूर्व ही इसने अग्नि क्यों जलाई है? मुझे संदेह हो रहा है, कहीं कुछ ऐसा तो नहीं है जो हम देख नहीं पा रहे हैं।
भंडासुर अपने ही महल को आग लगाकर नष्ट कर रहा है। कहीं इसमें कोई नया षड्यंत्र तो नहीं है?
पुत्र कार्तिकेय सर्वथोचित कह रहा है। भंडासुर कोई बड़ी योजना बना रहा है। पुत्र गणेश को सतर्क रहना चाहिए।
मेरी अगली योजना आपकी कल्पना से भी परे है ganeshji.
नमो नमो पराशक्ति माँ, नमो नमो महाशक्ति माँ, नमो नमो पराशक्ति माँ, नमो नमो महाशक्ति माँ, नमो नमो पराशक्ति माँ, नमो नमो महाशक्ति माँ। खड्गधारिणी धर्मधारिणी हम सब की विनती सुनो माँ। नमो नमो पराशक्ति माँ, नमो नमो महाशक्ति माँ,
हाँ, हाँ, भजन और कीर्तन सब व्यर्थ है, इन्हें क्या सुनना।
नमो नमो महाशक्ति माँ।
कर लो भजन, कर लो, कब तक कर पाएंगे? स्वयं ही शांत हो जाएंगे भंडासुर।
रौद्र रूप धर हे जगदम्बा, दुष्ट असुर के प्राण हरो।
बस कुछ समय और प्रतीक्षा कर लो।
जय ललिता जयकार तेरी, भंडासुर संहार करो माँ, भंडासुर संहार करो।
हाँ।
शस्त्रधार पर ताड़त गरजे, शक्ति भरा प्रहार करो। जय ललिता जयकार तेरे, भंडासुर संहार करो, भंडासुर संहार करो। नमो नमो पराशक्ति माँ, नमो नमो महाशक्ति माँ, नमो नमो पराशक्ति माँ, नमो नमो महाशक्ति
ये कैसा अनर्थकारी दृश्य है? स्वर्गलोक के सभी देवी देवता इस प्रकार कणों में परिवर्तित होकर विलीन क्यों हो रहे हैं?
नारायण, देवी लक्ष्मी, ब्रह्मदेव, देवी सरस्वती, ऋषि मुनि सब पर किसका प्रभाव छा रहा है?
नंदी जी, क्या आपको ज्ञात है इस दृश्य के पीछे रहस्य? पिताश्री, माँ, ये माँ, इस दृश्य ने तो मुझे आश्चर्य में डाल दिया है। पिताश्री, महादेव और माँ भी सभी के साथ इन भिन्न रंगों के कणों का रूप लेकर कैसे विलीन हो रहे हैं?
युद्ध भूमि में मेरे और श्री माता ललिता के सिवाय कोई भी शेष नहीं। ये कैसे संभव है? सूर्यदेव का प्रकाश भी लुप्त हो रहा है।
समय का चक्र भी थम गया है।
जिसने भी मेरा सब कुछ छीना है उसका भी सब कुछ छिन जाएगा।
सभी माताएं कहाँ दृश्य हो गईं? सूर्यदेव तो निरंतर अपने पथ पर गतिमान रहते हैं। कदाचित देवताओं को इसका कारण ज्ञात होगा। स्वर्गलोक भी देवताओं से रिक्त है। तो मामा जी या फूफा जी कदाचित मुझे कुछ बता सके? कहीं कोई नहीं, किंतु पिताश्री, माँ और ज्येष्ठ कार्तिकेय तो अवश्य मेरी जिज्ञासा शांत करेंगे। मुझे कैलाश जाना चाहिए। तीनों लोक निर्जन हो चुके हैं। अब मैं किससे पूछूं कि संकट का क्या कारण है?
कहीं कोई नहीं है अनुज गणेश।
न ऋषि मुनि, न देवता, न त्रिदेव और न ही त्रिदेवियां। तुम्हारे, मेरे, श्री माता ललिता और सूर्यदेव के सिवाय
हमारे सिवाय कौन भैया?
मात्र प्रभु महाशिव और महाविष्णु ही हैं।
अर्थात अब मात्र हम छह ही शेष हैं।
हाँ गणेश, प्रभु महाशिव, प्रभु महाविष्णु, श्री माता ललिता, सूर्यदेव, मैं और तुम।
अर्थात जो परम ब्रह्म स्वरूप है वही शेष है। भंडासुर, क्या भंडासुर ऐसा कुछ करने में सक्षम है भैया?
सभी देवी देवता, त्रिदेव और त्रिदेवियां जब विलुप्त हो रहे थे तब यह दुष्ट ही जैसे किसी प्रतीक्षा में था, जैसे उसे ज्ञात था कि यहां क्या होने वाला है। सूर्यदेव के अस्त होने के पूर्व ही ये दुष्ट अपनी योजना को मूर्त रूप दे चुका था।
तब तो मात्र यही हमें अपनी कपट योजना के बारे में बता सकता है भैया। आप यही माता के निकट रहकर उनकी सुरक्षा सुनिश्चित कीजिए। मैं अभी लौट कर आता हूँ।
इस बार मैंने ऐसा उपाय किया है जो इन सभी को दुर्बल बना देगा और मेरा सिंहासन सभी ब्रह्मांडों का सिंहासन बनेगा। <laughs>
पिताश्री, पिताश्री, पिताश्री।
पिताश्री यहाँ देखिए ना, यहाँ मेरी ओर, मैं यहाँ हूँ, मैं यहाँ हूँ।
स्वर तो उसी का है, किंतु वो यहां कैसे हो सकती है? उसे तो स्वयं मैंने अपने इन हाथों से।
ये आपके हाथों में क्या है पिताश्री?
ये रक्त हट क्यों नहीं रहा, बढ़ता ही क्यों जा रहा है?
पिताश्री, ये क्या मेरा रथ है? क्या ये मेरा रथ है पिताश्री? पिताश्री, ये क्या मेरा रथ है? क्या ये मेरा रथ है पिताश्री?
बार बार ये दृश्य मेरे सामने क्यों आ रही है? इस प्रकार क्यों सता रही है मुझे?
क्या ये मेरा रथ है पिताश्री? क्या ये मेरा रथ है पिताश्री? क्या ये मेरा रथ है?
नहीं, मिटा दूंगा उसे, भुला दूंगा उसकी प्रत्येक स्मृति को। तभी धुलेगा मेरे हाथों का ये रक्त और अंत होगा रह रहकर ये उठने वाली इस पीड़ा का। कुछ नहीं शेष छोड़ूंगा मैं। उसका स्वर, उसका स्वर अब कहीं से नहीं आने दूंगा मैं। ये दृश्य, इसे और नहीं सह सकता मैं।
बड़ी दयनीय अवस्था है तुम्हारी भंडासुर।
व्यक्ति के कर्म कभी उसका पीछा नहीं छोड़ते। कर्म ही पुरस्कार दिलाते हैं तो वो दंड का कारण भी तो बनते हैं।
तो ये आप ही थे जो मुझे कष्ट पहुंचा रहे थे।
नहीं भंडासुर, ये तो तुम स्वयं अपने साथ कर रहे हो। जो कुछ भी तुम्हारे साथ हो रहा है और जो होगा वो अन्य किसी के नहीं, तुम्हारे ही कर्मों का परिणाम है। मैं तो तुमसे इतना ही पूछने आया हूँ कि इस बार तुमने क्या किया है।
वही किया है मैंने ganeshji, जो मेरे साथ हुआ है। मेरा संसार ही छिन गया तो मैंने संसार से उसका सब कुछ छीन लिया।
सब कुछ छीन लिया? अर्थात बताओ मुझे भंडासुर, क्या किया है तुमने?
वही जो मुझे बहुत पहले कर देना चाहिए था, वही जिससे अब सब कुछ परिवर्तित हो जाएगा।
भंडासुर, आज तुमने प्रमाणित कर दिया कि अज्ञानी ही नहीं महामूर्ख भी हो तुम। परिणाम जाने बिना किया गया कार्य कभी भी किसी का सहायक नहीं हुआ है। तुम्हारे कारण संपूर्ण ब्रह्मांड का अस्तित्व मिटने वाला है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि ऊर्जा विहीन हो जाएगी। पंचतत्व ही नहीं, अन्य ग्रह भी अपनी शक्तियां खो देंगे। कुछ भी गतिमान नहीं रहेगा। समस्त जीवन धीरे धीरे थम जाएगा। अब जब ना धरती और ना अन्य ग्रह अपनी धुरी पर गतिशील रहेंगे और ना ही वो सूर्य के चारों ओर अपने कक्ष में घूम सकेंगे, तो वो अपनी गुरुत्वाकर्षण शक्ति को भी खो देंगे।
और तब सभी ग्रह एक दूसरे से, आकाश गंगाएं अन्य आकाश गंगाओं से और ब्रह्मांड दूसरे ब्रह्मांडों से टकराकर नष्ट हो जाएगा। <laughs> ऐसे असंख्य विस्फोट होंगे कि सब कुछ नष्ट हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा।
अब जब सब नष्ट हो जाएगा तो तुम किस पर राज करोगे भंडासुर?
मैंने कहा था ना, अंत ही मेरा आरंभ है। मैं एक नए ब्रह्मांड की रचना करूंगा और उस ब्रह्मांड का शिव और शक्ति ही नहीं, ब्रह्मा और विष्णु भी मैं ही बनूंगा।
बुद्धि भ्रष्ट हो गई है तुम्हारी भंडासुर। अभी रोक दो इसे, अन्यथा सब मिट जाएगा, तुम भी।
परिणाम की चिंता करना मेरा स्वभाव नहीं। मैं तो बस जो चाहता हूं वो करता हूं।
मेरे हाथ शिथिल और जड़ क्यों होते जा रहे हैं? मेरे हाथ, मेरी भुजाएं इस प्रकार निर्जीव होकर नष्ट क्यों हो रहे हैं?
जो जाल तुमने बुना है वो तुम्हें ही निगल रहा है भंडासुर। अब कुछ ही समय शेष है, अभी भी बता दो मुझे क्या किया है तुमने। ऐसा ही रहा तो सब कुछ नष्ट होता जाएगा और अपने किए का परिणाम तो तुम भी भुगतोगे। अंत निकट है भंडासुर, उससे रक्षा चाहते हो तो शीघ्र अपना भेद खोलो, बताओ मुझे।
मैंने उनको वेदों को चुराने के लिए भेजा था।
किन दोनों को बताओ भंडासुर?
हैग्रीव और दुर्गमासुर।
दुर्गमासुर और हैग्रीव, प्रतिशोध लेना है ना तुम दोनों को, इसलिए युद्ध के लिए इतने उत्सुक हो रहे हो तुम दोनों।
हम अत्यंत उत्सुक हैं क्योंकि पिछली बार हमारा प्रहार क्यों असफल रहा।
ये ज्ञात है हमें, इसलिए इस बार सफलतापूर्वक करेंगे हम अपना वार।
जहां बड़े बड़े महायोद्धा सफल हुए, वहां तुम कैसे सफल होगे? क्या है तुम्हारी योजना?
इस बार हम वेदों को चुराएंगे भी
और क्या करोगे?
उन्हें नष्ट भी करेंगे,
मिटा देंगे धर्म के आधार को।
फिर कोई कैसे विफल करेगा हमारे इस प्रहार को?
किंतु उन दोनों को इसका अवसर कैसे प्राप्त हुआ?
प्रभु गणेश जी, जब आप उस देवी के हार श्रृंगार का वर्णन कर रहे थे, तब दुर्गमासुर ने केतकी पुष्प का रूप धारण किया था।
केतकी,
तुम यहां कैसे?
प्रश्न आपको नहीं, मुझे करना चाहिए कि आप यहाँ क्यों हैं?
ब्रह्मलोक है ये मेरा, संसार के रचयिता ब्रह्मदेव का स्थान।
मैं इस स्थान की नहीं, आपकी योग्यता पर प्रश्न कर रही हूँ। क्या आप ब्रह्मदेव के पद के योग्य हैं? स्मरण कीजिए ब्रह्मदेव, जब महादेव ने आपकी और नारायण की परीक्षा ली थी, तब आपने उस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए मुझसे झूठ बुलवाया था, जिसके कारण मुझे महादेव से श्राप मिला कि केतकी पुष्प को किसी भी पूजा में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। लेकिन आपको त्रिदेव का पद प्राप्त हुआ। क्या ये उचित है? अपराध तो हम दोनों ने ही किया था ना?
ब्रह्मदेव केतकी के प्रश्न उत्तर के कारण अपनी ग्लानि में उलझे रहे और उस अंतराल में हयग्रीव ने वेदों को चुराकर अपना कार्य कर लिया।
वेद मेरे हाथों में नहीं है। वेदों से रिक्त होकर मैं ही नहीं, समस्त संसार ज्ञान के प्रकाश को खो देगा। यह अनर्थ तुम नहीं कर सकती केतकी।
केतकी नहीं ब्रह्मदेव, दुर्गमासुर कहिए।
और जिसे आप देख नहीं सकते वो मैं हूं ब्रह्मदेव। हयग्रीव, अब ना वेद रहेंगे, ना आप और ना ही आपका ये रचा संसार।
मूर्ख व्यक्ति को ये ज्ञात ही नहीं रहता कि वो दूसरों को हानि पहुंचाते पहुंचाते स्वयं की कितनी बड़ी हानि कर लेता है।